नमस्कार, मैं हूं सोनी और आप देख रहे हैं Express News Bharat. जयपुर नगर निगम Greater में दो साल पूरे होने पर Express News Bharat की टीम ने वार्ड Parshad.M,K Sharma के वार्ड 102 का दौरा किया और वहां की जनता से जाना कि दो सालों में कितना काम किया गया। इस दौरान जनता ने क्या कुछ कहा, देखिए इस रिपोर्ट में।
कहाँ रहते हो आप?
या नंद विहार इक्यावन नंबर।
आपके जो पार्षद है महेंद्र शर्मा जी, कैसा काम करा रहे हैं वार्ड में?
बढ़िया काम है।
अच्छा हो रहा है काम?
और बिल्कुल।
देखिए आपने कहा कि बढ़िया काम, तो क्या बढ़िया काम करा दो सालों में?
सीवरेज, लाइट, साफ सफाई टाइम टू टाइम।
अभी समस्या क्या बची है आपके वार्ड में?
पानी की समस्या एक।
पानी की समस्या। पार्षद के पास कभी कोई समस्या लेकर जाते हो, सुनवाई करते हैं?
तुरंत इमीडिएट।
व्यवहार कैसा है पार्षद का?
बढ़िया।
कार्य से संतुष्ट आप? दस में से कितने नंबर देना चाहेंगे?
दस में से दस।
ऐसी नंद विहार।
आपका जो वार्ड है, इस वार्ड में कैसा काम हो रहा है?
काम बढ़िया हो रहा है साहब, ऐसी कोई दिक्कत, हाँ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा हो रहा है? अभी समझ
कभी कोई समस्या ला- ले जाते हैं तो समाधान हो जाता है।
अभी क्या समस्या है आपके वार्ड में?
अभी तो कोई समस्या नहीं थी, जो गटर लाइन की सब दिक्कत थी थोड़ी, सिविल लाइन भर गई तो वो सही करवा दी उन्होंने। ऐसे अभी तो कोई दिक्कत नहीं। अभी एक स्पीड ब्रेकर का दिया है, ये अगर स्पीड ब्रेकर लग जाते हैं या मोड़ पे तो ठीक है, क्योंकि।
समस्या देखो हमारी सीवर लाइन भरी है, इसको साफ कराओ।
अच्छा,
आरी कचरे की गाड़ी जो टाइम टाइम आनी चाहिए और सफाई करवा ली, सब जगह आती है तो हमारी भी सफाई करवा ली लगाओ।
कचरे की गाड़ी कब आती है?
सुबह आती है।
नहीं, दो तीन दिन से आती है, एक डेली आती है?
अभी दो चार दिन से तो डेली आ रही है, कभी कभी तो डेली आती है, कभी कभी है ना पाँच सात दिन गुजर जाते हैं जब तक नहीं आती।
पार्षद के पास कभी कोई समस्या लेकर जाते हो, सुनवाई करते हैं आप?
नहीं सुनाई करते हैं, पार्षद के पास तो जाते हैं हम सुनाई लेकर।
व्यवहार कैसा है पार्षद का?
बढ़िया है पार्षद का व्यवहार तो।
और क्या समस्या है आपके वार्ड में?
और तो कुछ समस्या नहीं है, यही समस्या है बस।
बाबूलाल सैनी है।
कहाँ रहते हो आप?
यही प्लाट है अपना, प्लाट नंबर इक्कीस।
आपके जो पार्षद है महेंद्र शर्मा जी, कैसा काम करा रहे हैं वार्ड में?
बोले अच्छा काम करवा रहे, फोन करे तुरंत काम हो जाता है।
जनता का अभी समस्या क्या आपके वार्ड में?
तुरंत काम होता है। कोई समस्या नहीं है, सही है।
तो पार्षद के पास आप कभी भी कोई समस्या लेकर जाते हो, सुनवाई करते हैं?
बिल्कुल तुरंत।
व्यवहार कैसा है पार्षद?
अच्छा व्यवहार है।
दो सालों में क्या काम करवाया?
हाँ,
दो सालों में क्या काम करवाया वार्ड में?
हमारे कचरे पचरे सब परेशानी तो थोड़ी बहुत सुनाई हुई है।
भैया आप क्या कहोगे पार्षद के बारे में?
सही है।
सही है पार्षद। पार्षद आता है आपके वार्ड में दौरा करता है?
सही है हमारे।
आता है ना।
तुरंत कहते हैं, तुरंत लाइट वाले फोन करते हैं, तुरंत आता है।
व्यवहार कैसा है पार्षद?
अच्छा है।
है ना, जैसे ये चैम्बर टूटा हुआ रोड का या ये परेशानी है या लाइट नहीं है, तो वो कहते हैं मैं खुद ही आ रहा हूँ, तो खुद आ जाते हैं, या फिर मुझे कह देते हैं आप मुझे वीडियो भेजो कहाँ टूटा हुआ है, फिर उसको बढ़िया करा के फिर उसके बाद में वीडियो फिर मुझे भेज दो। मतलब इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस है, किसी भी तरह की कोई शिकायत ही नहीं है। मान लो आप बिना कहे हम कहें ना मिलना चाहते हैं तो कहे आप लोग परेशान मत हो, मैं ही आ रहा हूँ, तो आ जाते हैं वो खुद ही आते हैं।
ये व्यवहार कैसा?
बहुत नाइस, बिल्कुल नाइस।
महेंद्र शर्मा जी
महेंद्र शर्मा जी यहाँ 102 के अति उत्तम है। मीणा जी एक।
कमल नंद विहार
कहाँ रहते हो आप? आपके जो पार्षद है महेंद्र जी कैसा काम करा रहे हैं वार्ड में?
एकदम बढ़िया आदमी है एक बार कहते ही काम हो जाता है। साफ़ सफ़ाई का पूरा ध्यान है सीवर लाइन कभी जाम होती है एक बार जाते हैं एक बार काम हो जाता है।
व्यवहार कैसा है पार्षद?
व्यवहार भी बिल्कुल एकदम व्यवहार कुशल आदमी है बढ़िया आदमी है सीधे आदमी है। पानी की समस्या है हमारे यहाँ पानी का पार्षद जी के हाथ में भी कुछ नहीं है। एक दो बार उनसे बोला भी कि यार ये तो बड़ी समस्या है ये आगे सरकारें कुछ देखेगी कोई बोरिंग वोरिंग पास करवाएगी आपके कॉलोनी में तो हो जाएगा। अब सरकार का तो आपको ध्यान है अंधेरी नगरी चौपट राजा है।
के करीबी पार्षद हमारे साथ मौजूद है जिनका नाम है महेंद्र शर्मा। आइए जानते हैं पिछले दो सालों में इनका जो कार्यकाल रहा कैसा रहा।
हम करीब करीब पार्षद चुने हुए दो वर्ष पूरे कर चुके, सवा दो वर्ष हो गए करीब। लेकिन दो वर्ष में जैसा कि सबको आपको विदित है कि जो भी हमारा कार्यकाल रहा, वो बड़ा विपरीत परिस्थिति में रहा, क्योंकि सरकार हमारी पार्टी की नहीं थी और बोर्ड हमारा था। इसमें हमें थोड़ी सी समस्याएँ ज़रूर आई, लेकिन इन सारी समस्याओं के बावजूद भी ये देखा गया कि जब मैंने वार्ड संभाला तो वार्ड में प्रमुखतः इस तरह से कार्य किया कि सबसे पहले तो ये देखा कि अल्पकालीन जो समस्या हैं, जिन्हें शॉर्ट टर्म में शायद ठीक किया जा सकता है, जैसे सफाई की हो गई, सीवरेज की हो गई, और एक है दीर्घकालीन समस्याएँ जैसे रोड बनवाना, पार्कों की मरम्मत कराना, इनको हमने कैटेगराइजेशन किया और उसी ढंग से प्लानिंग करके और हमने हमारा कार्य प्रारंभ किया।
देखिए, मैं जानना चाहूँगा कि सड़क निर्माण को लेकर कितना प्रतिशत कार्य हो चुका है आपके वार्ड में?
सड़क प्रतिशत होके पिछली बार हमको पचपन लाख का कार्य मिला था, जो पूरा का पूरा पचपन लाख का कार्य हो गया। इस बार पचहत्तर लाख का कार्य मिला है, वो पूरा है जो शुरू हो गया है। रोडवेज सीसी रोड का कार्य निर्माण शुरू हो गया है, जो कि एक महीने में मार्च में मेरे ख्याल में करीब करीब ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह से यदि आप देखें, टोटल लगाएं तो पचहत्तर और पचपन लाख का कार्य हमारे वार्ड में सड़क का हो चुका है। और पार्कों का देखें तो पिछली बार पाँच लाख पार्कों की मरम्मत और रिपेयर पे लगाया था, इस बार जो रिपेयर का काम हुआ है वो भी चालू है। तो यदि
सफाई व्यवस्था पर किस तरह से ध्यान दिया जा रहा है?
यदि आप सफाई व्यवस्था को देखें तो जिस दिन से मैं पार्षद बना, मैंने अपनी सफाई व्यवस्था मंथली एक टूर प्रोग्राम के हिसाब से हमारे जमादार और एएसआई को देता हूँ। उसके तहत ये होता है कि हर क्षेत्र में पंद्रह दिन में एक बार झाड़ू की व्यवस्था कॉलोनियों के अंदर की जाती है। वो पूरा का पूरा टूर प्रोग्राम बना के देता हूँ, उसके तहत ही हमारे यहाँ पे अंदर सफाई होती है। बाकी मेन रोड की सफाई व्यवस्था डेली होती है, जो कि नगर निगम के तहत है, चाहे टोंक रोड है, अजय मार्ग है, श्योपुर रोड है, और भी हमारे बड़े मार्ग हैं, उनकी प्रतिदिन सफाई होती है। और अंदर की साइड पंद्रह दिन में एक बार डेट वाइज होती है, उनको डेट लिख के देता हूँ, इस डेट को इस सेक्टर में इकसठ में, इसमें बासठ में और इसमें इक्यानवे में, बानवे में किस दिन होगी, वो आप कभी भी जाके देख सकते हो।
लाइटें कितनी लगाई जा चुकी है आपके वार्ड में?
मेरे क्षेत्र में करीब करीब है जो डेढ़ सौ से दो सौ लाइटें लगा चुकी हैं, सारी ट्यूब लाइटें थी, सब चेंज कर दी। आज की तारीख में यदि मैं गर्व से कह सकता हूँ कि एक पोल आप मेरे को पूरे वार्ड 102 में ढूंढ के बता दो जिस पे एलईडी लाइट नहीं हो।
देखिए आपके वार्ड में मुख्य समस्या क्या है?
वैसे बेसिकली देखा जाए तो मैं भी इसमें काफ़ी जोर लगाता हूँ कि जो मुख्य समस्या क्या है, लेकिन मुख्य समस्या वास्तव में मेरे को मेरे वार्ड में बहुत ज़्यादा है जो नज़र नहीं आती है। हमारे सारे सफाई कंट्रोल में, हमारे रोडें कंट्रोल में, हमारे पार्क है जो काफ़ी व्यवस्थित हैं। अब जो थोड़ी समस्या है तो कुछ अनधिकृत पार्क हैं जो कि अभी बयासी सेक्टर में है, जिनको कि अधिग्रहण नहीं किया गया है। मेरा प्रयास उनमें है कि उनको जल्दी से जल्दी उनको अधिग्रहण नगर निगम के अंतर्गत कराया जाए, जिससे कि वो भी डेवलप हो सके।
देखिए आपका जो कार्यकाल है तीन साल का और बचा है, फ्यूचर प्लानिंग क्या रहेगी एक आदर्श वार्ड बनाने को लेकर?
फ्यूचर हमारी प्लानिंग यही है सबसे बड़ी कि रोड जो हैं वो तो करीब करीब मेरे ख्याल में इस साल या अगले साल पूरी हो जाएंगी, लेकिन रोड के बाद में जो रोड के साइड में जो होता है वहाँ पे मेरी प्लानिंग है कि वहाँ पे लॉकिंग टाइल्स मैं मेरे वार्ड को आगे आने वाले समय में लगवा सकूँ, जिससे कि कचरा और कोई भी गंदगी नहीं हो और सा, वार्ड साफ़ सुथरा नजर आए।
वार्ड की जनता है, जनता से अपील क्या करना चाहेंगे आप?
जैसा कि आपको पता है कि जनता से हमें हरदम यही चाहिए कि जनता के सहयोग के बिना कोई भी कार्य नहीं हो सकता, ख़ास तौर से सफाई का तो नहीं हो सकता। इसी क्रम में आपने देखा कि आज महिला दिवस भी है और मैंने एक प्रोजेक्ट हमारे वार्ड के लिए उठाया है ख़ास तौर से। उसमें मैंने क्या किया है कि हम जनता का सहयोग लेना चाहते हैं सफाई में, और हर जनता ये शपथ लेगी कि हम कचरा कचरा पात्र में डालते हैं या कचरे की गाड़ी में डालते हैं, और हम नगर निगम के साथ हैं जयपुर को स्वच्छ बनाने में।
ये क्या पोस्टर है?
ये पोस्टर है जो हर घर में लगाया जाएगा, जिससे कि उनमें ये विश्वास हो और वो लोग जब ये बोर्ड अपने घर पे देखेंगे तो कोई भी आदमी कचरा रोड पे नहीं फेंकेगा, और रोड पे नहीं फेंकेगा तो कोई भी रोड पे गंदगी नहीं होगी। तो हम हमारे वार्ड को स्वच्छ रखने में हर एक घर वाले का सहयोग चाहते हैं और मांग रहे हैं, और हमें उम्मीद है कि लोग दे भी रहे हैं और आने वाले समय में जनता हमारे 100 वार्ड की पूरा हमें सहयोग करेगी और हम वार्ड को स्वच्छ और स्वस्थ बनाने में सफल होंगे।
राजनीति में कब से सक्रिय हैं आप?
मैं राजनीति में तो नहीं, लेकिन विकास समिति से ज़रूर है जो 15-20 साल से जुड़ा हुआ हूँ। जब ये प्रताप नगर बसा था और हम पचानवे में यहाँ आए थे, तभी Pratap Nagar resident welfare society Pratap Nagar की पहली रजिस्टर्ड बॉडी थी। उसके अंदर मैंने काम किया और कुछ ही दिनों बाद, पाँच साल बाद मैं वहाँ पे अध्यक्ष की भूमिका से पंद्रह साल तक मैंने प्रताप नगर रेजिडेंट वेलफेयर सोसाइटी का अध्यक्ष रहा और उसी के तहत हमने ये काम किया और ये सीखा, और ये कार्य मेरे को आज पार्षद बनने पे बहुत ही सहयोग दे रहा है।
जी देखिए मैं आपसे जानना चाहूँगा कि 2023 के जो विधानसभा चुनाव है उसको किस तरह से देखते हो?
देखो, विधानसभा चुनाव को यदि आप देखें तो विधानसभा चुनाव पूरे राजस्थान के होते हैं और इस टाइम पे आप ये देख रहे हैं कि जो काफ़ी समस्याएँ उत्पन्न हुई हैं वो सरकारों के कारण होती हैं। तो मेरा मानना तो ये है हंड्रेड परसेंट कि सरकार और निगम दोनों एक ही के होने वाले होने चाहिए। आने वाले समय में जैसे कि सर्वविदित है।